MGB digital India.
सर्दियों में धूप में बैठना किसे पसंद नहीं। धूप में बैठने से शरीर को कई तरह के फायदे होते हैं, साथ ही इससे शरीर में विटामिन डी की भी पूर्ति होती है। लेकिन अगर हम कहें कि धूप में बैठने से भूलने की बीमारी या dementia को कम किया जा सकता है तो क्या आप हमारी बातों पर यकीन करेंगे? अगर नहीं तो हम आपको बता दें कि ऐसा एक रिसर्च में साबित हो चुका है। अमेरिका की टफ्ट्स यूनिवर्सिटी की रिसर्च में यह दावा किया गया है कि विटामिन डी से dementia का खतरा 33% तक कम हो सकता है। ये रिसर्च 290 लोगों पर किया गया था। अब हम आपको बताते हैं कि आखिर dementia होता क्या है। दरअसल dementia से पीड़ित जो भी व्यक्ति होता है उसकी ना सिर्फ याददाश्त कमजोर होती है बल्कि उसके दिमाग की सामंजस्य बैठाने की क्षमता भी घट जाती है, जिससे उसे रोजमर्रा की जिंदगी में कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इस रिसर्च में शोधकर्ताओं ने दिमाग के 4 इलाकों में विटामिन डी के स्तर को देखा और पाया कि विटामिन डी जिन लोगों में ज्यादा था उनकी याददाश्त अच्छी थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO के अनुसार दुनिया में 5.5 करोड़ लोग dementia से पीड़ित हैं। भूलने की बीमारी के ज्यादातर मरीज बूढ़े बुजुर्ग ही होते हैं। WHO की माने तो साल 2030 तक dementia के मरीजों की संख्या बढ़कर 7.5 करोड़ से भी ज्यादा हो जाएगी। वही बात विटामिन डी की कमी के शिकार लोगों की करें तो दुनिया में 100 करोड़ लोग इससे ग्रसित हैं। रिसर्च के अनुसार सर्दियों में आधे से ज्यादा यानी कि लगभग 57% एशियाई लोगों में विटामिन डी की गंभीर कमी होती है। वहीं गर्मियों में यह आंकड़ा 51% हो जाता है। भारत की बात करें तो 49 करोड़ लोगों में पर्याप्त विटामिन डी नहीं है। इनमें 31% बच्चे और टीनेजर्स हैं। विटामिन डी की कमी से बच्चों को रिकेट्स जैसी बीमारी होती है। वहीं 60 साल से ज़्यादा के लोगों में मानसिक कमजोरी बढ़ती है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि विटामिन डी का प्रमुख स्रोत सनलाइट होता है, इसलिए हर दिन खास करके सर्दियों में कुछ समय के लिए धूप में ज़रूर बैठें। इससे आपको कई तरह के मानसिक और शारीरिक फायदे मिलेंगे। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें, साथ ही कमेंट कर हमें अपना फीडबैक ज़रूर दें। लाइफस्टाइल, फिटनेस, हेल्थ से जुड़ी ऐसी खबरों के लिए अभी हमारे चैनल MGB digital India को सब्सक्राइब करें।